So hi everyone, I am CA Yash Khandelwal and I hope you are doing good. Guys, finally आज CA-FINAL के रिजल्ट्स आ चुके हैं एंड आज हम बहुत ही स्पेशल इंटरव्यू रिकॉर्ड कर रहे हैं with CA Aashi Mangla. Yes, you heard it right, CA Aashi Mangla. And इनके अभी तक के हमारे जो क्लास के स्टूडेंट्स हैं उनमें हाईएस्ट स्कोर है डीटी में एंड इनका स्कोर है 72 मार्क्स। यस गाइस, सो ये बहुत स्पेशल इंटरव्यू होने वाला है एंड बहुत ही इंसाइटफुल इंटरव्यू होने वाला है क्योंकि हम आशी से बहुत ही कैंडिडली सारी उनकी प्रिपरेशन पूछने वाले हैं। इस इंटरव्यू में कुछ भी प्लान नहीं है कि हम क्या बात करने वाले हैं। आशी से पूछ लेना, कुछ प्लान नहीं है एंड फिर भी हम आशी से पूछेंगे कैसे पढ़ा क्या पढ़ा, तो जो उनका जेन्युइन प्रिपरेशन रहेगा वो बताएगी। ठीक है, so Aashi, I welcome you, CA Aashi Mangla, जिनके डीटी में 72 मार्क्स आए हैं एंड टोटल कितना है आशी?
Uh, so total 253 in second group.
253, 253 total है। ठीक है, मैं टोटल मार्क्स याद नहीं रखा मैंने क्योंकि मुझे डीटी से मतलब है बहुत ज़्यादा <laughs> इसलिए टोटल मार्क्स याद नहीं रखा मैंने। So Aashi, I welcome you to my channel. कैसा लग रहा है आप पहले बताओ मुझे, सब कुछ छोड़ के ये बताओ आज आपकी फीलिंग कैसी है? आप जब सीए बने आज तो आपका कैसा फीलिंग है, कैसा रिएक्शन था घर में, क्या था बताओ please.
So first of all, thank you for inviting me. And uh, sir, feeling तो बहुत अच्छी है, मतलब uh, मैं इसके लिए कितना प्रिपेयर करूँ, पर <laughs> मतलब खुशी तो आ ही जाती है, मतलब बाहर uh, बिना कुछ मतलब बोले ही।
हाँ।
एंड घर वाले भी बहुत खुश हैं। uh, पापा ने तो अपने कलीग्स के लिए मिठाई भी ले ली थी, मम्मा ने सबको फोन करके बताया, नानी को, मासी को, मामा को।
<laughs> हाँ। हाँ, हाँ।
तो घर में तो सब <laughs> बहुत खुश है, मतलब more than I am happy.
बहुत खुश है। Yes, yes, ये होता है जब you, you, when you clear CA-FINAL result, CA-FINAL ना, तो आप जितने खुश होते हो उससे कहीं ज़्यादा घर वाले खुश होते हैं। मेरे साथ भी हुआ था ये। सो, शुरू में तो 2-3 घंटे फोन ही चलते रहते हैं पूरे घर वालों के, राइट?
<laughs> हाँ बिल्कुल। एंड क्योंकि वैसे ही मेरे पापा का सपना था कि उनकी बेटी सीए बने, तो पापा तो he is on cloud nine.
अच्छा, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया आशी, बहुत बढ़िया। तो आशी, अ, आशी आपने मेरी क्लास की है, राइट?
Yes sir.
कौन से क्लास में आपने एडमिशन लिया था हमारी?
Sir fast track batch that happened in February 2023.
fast track batch में। हाँ, तो फास्ट ट्रैक बैच जो हमने मई 23 में लिया था उसमें आपने एडमिशन लिया था। तो, अ, मुझे एक बात बताओ, आपका सबसे पहले स्कोर बताओ, स्कोर कितना आया, आपने अटेम्प्ट कितना किया था एंड टोटल कितना आया, फिर से बता दो एक बार।
Yes sir. सर जहाँ तक मुझे याद है मैंने हंड्रेड मार्क्स का ही अटेम्प्ट किया था, out of which I score 72।
hmm. Hmm.
And I think शायद लास्ट का जो क्वेश्चन था वो बीच में छूट गया था, पर मतलब क्योंकि मैंने उसको स्टार्ट कर दिया था तो इसलिए I am counting it in total hundred.
अच्छा। हम्म, हम्म। अच्छा,
तो I scored 72 out of 100. That's
100 के 72। तो आशी ये तो बहुत अच्छा स्कोर है।
या या
देखो CA-FINAL DT में इतना स्कोर करना बहुत बड़ी बात है। आपको इंटरव्यूज में भी जहाँ भी जाओगे ना आप, तो वो बहुत अच्छे से रिगार्ड करेंगे इस चीज़ को कि आपके 72 मार्क्स डीटी में आए, राइट? तो
I hope that ऐसे।
यस तो आशी आपने कैसे प्रिपेयर किया था? मतलब आपने क्या मटेरियल यूज़ किया?
अ, सर सबसे पहले मुझको इतना समझ में आ गया था कि डीटी ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप कभी भी अ, पूरा पढ़ ही नहीं सकते।
अच्छा।
आ- आपको इसमें काफी ज्यादा स्मार्ट स्टडी करना पड़ेगा।
हम्म।
अ, जैसे आपके Notes है स्मार्ट Notes, तो उसी के बेसिस पे अ, इसलिए मैंने आपको पहले अपना फैकल्टी सेलेक्ट किया।
हम्म। अच्छा।
तो सर सेकंड थिंग ये था कि स्मार्ट स्टडी में भी मैंने अपने खुद के Notes बनाए थे, मतलब अपने मैंने समरी Notes बनाए थे।
अच्छा। अच्छा।
जैसे हमारा पीजीबीपी का चैप्टर है तो उसमें <laughs> हाँ सर, अ, मतलब मैंने स्मार्ट Notes को और ज्यादा कंसाइज किया था।
तो तुमने स्मार्ट Notes के भी समरी Notes बनाए थे अलग से और? अच्छा, हाँ हाँ। ओके।
जैसे अम, हमारा पीजीबीपी का चैप्टर है तो उसमें ना बहुत जगह ए, कुछ ऐसे एक्सपेंस आते हैं जो कैपिटल नेचर के अलाउ होते हैं, जैसे सेक्शन थर्टी फाइव।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो मैंने वो एक लिस्ट बनाई कि कहाँ कहाँ पे कैपेक्स अलाउड होता है।
ओके।
सेक्शन थर्टी फाइव में होता है, फिर सेक्शन मतलब जहां जहां भी अलाउड होता है उनकी लिस्ट बनाई, और फिर कौन सी ऐसी इनकम है जो कैपिटल रिसिप्ट को कंसिडर करती है, मैंने उसकी भी अलग से लिस्ट बनाई।
हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
मतलब वो सेक्शन ट्वेंटी एट में आती है ना कंपनसेशन वाली।
करेक्ट करेक्ट। हाँ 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 हाँ।
हाँ, तो वो मैंने सारी लिस्ट बनाई क्योंकि ना एंड में याद तो रह जाता है कि अलाउ होगा कि नहीं होगा, लेकिन वो याद नहीं रहता कि मतलब कैपिटल होगा या रेवेन्यू होगा।
हम्म। रेवेन्यू होगा, राइट राइट।
एंड फिर मैंने हाँ, उसमें भी ये भी लिस्ट बनाई कि कौन कौन से एक्सपेंस हमको इंस्टॉलमेंट्स में मिलते हैं, तो मैंने उनकी अलग से लिस्ट बनाई।
क्या बात है आशी, ये लिस्ट मुझे दे देना ना, ये तूने जो तूने जो लिस्ट बनाई ये लिस्ट मुझे दे देना, क्योंकि ये बहुत अच्छा आइडिया, मतलब ये ये तरीके से मैंने सोचा नहीं, मतलब ये क्योंकि सब लोग अपने तरीके से अलग सोचते हैं, पर बहुत अच्छा आइडिया यार ये तो।
तो मैंने ऐसे। हाँ सर, फॉर श्योर। <laughs>
तो इससे हम लोग भी क्लास में भी बच्चों को बता सकता हूँ कि ये लिस्ट अलग से ऐसे बता सकता हूँ। तो आपकी लिस्ट से पक्का शेयर कर देना मुझे, तो बाकी फ्यूचर स्टूडेंट्स को हेल्प हो जाएगी।
हाँ सर, फॉर श्योर।
शेयर कर सकते हो ना आप?
हाँ हाँ सर बिल्कुल, मतलब वो तो वरना वेस्ट ही होगा।
<laughs> अब तो यस यस यस, नहीं तो सीए बनने वेस्ट नहीं, अब तो तुमने इन्वेस्टमेंट किया है, वो बहुत फा-, फायदा होगा बाकी स्टूडेंट्स को भी।
<laughs> हाँ सबको होना चाहिए।
राइट राइट, और बोलो, आगे बोलो। हम्म यस यस, और आगे बोलो।
अ, सर उसके बाद सर मेरे ना दो रूल थे एग्जाम में जाने के लिए।
हम्म।
मेरा रूल नंबर वन ये था कि मैं हंड्रेड परसेंट पढ़ के जाऊं, एंड दूसरा हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करके आऊं।
हम्म। हम्म। गुड।
तो मेरे को लगता है अगर ये दो रूल फॉलो किए जाए तो फिर मतलब आप स्कोर कर सकते हो। तो अ, मैंने इन्हीं दो रूल्स को अप्लाई किया तो मेरी स्पीड ना एग्जाम में स्टार्टिंग से ही काफी तेज थी, क्योंकि I know DT का पेपर काफी लेंदी आता है।
राइट। हम्म हम्म। करेक्ट।
तो मैंने स्टार्टिंग से ही काफी मतलब अ, हर क्वेश्चन का I think आधे घंटे का मैंने टाइम सेट करके रखा था कि अगर आधा घंटा से ऊपर हो गया तो उसको मतलब जल्दी से वाइंड अप करके आगे बढ़ो, उसमें मतलब एक या दो मिनट से ज्यादा और ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करना है।
हम्म हम्म हम्म। आगे बढ़ जाओ। हम्म। सही बात है।
तो ये सर।
तो आपने पूरा स्मार्ट Notes और क्वेश्चन बैंक से किया था?
हाँ सर।
हंड्रेड परसेंट स्मार्ट, और कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल रेफर नहीं किया अपार्ट फ्रॉम स्टडी मटेरियल रेफर किया?
सर थोड़ा सा स्टडी मटेरियल भी रेफर किया था, इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल।
अच्छा, गुड Good.
Yes sir.
और एम टी पीज आर टी पीज किया आपने?
सर वो क्वेश्चन बैंक में कवर हो गए थे।
कवर तो वो नहीं किए। नहीं करंट अटेम्प्ट की किए होंगे ना?
करंट अटेम्प्ट के नहीं किए सर।
नहीं किए? अच्छा।
सर वो मेरा प्रिजम्पशन होता है कि करंट अटेम्प्ट के आरटीपी एमटीपी से कुछ आता नहीं है, एंड सेकेंडली I बिलीव कि अगर आपको कंसेप्ट आता है तो आपको ये सब करने की जरूरत नहीं, मतलब क्वेश्चंस।
अच्छा। हाँ हाँ। ठीक है। तो फास्ट ट्रैक क्लास में कंसेप्ट सारे क्लियर हो गए थे आपके? आपने अच्छा ये बताओ आपने इसके आपका फर्स्ट अटेम्प्ट था या सेकंड अटेम्प्ट था?
हाँ हाँ सर, हाँ। सेकंड अटेम्प्ट था सर।
सेकंड अटेम्प्ट था। तो आपने इससे पहले क्लासेस किए कोई?
सर अ, मैंने इससे पहले आपके यूट्यूब के रिवीजन Lectures देखे थे।
अच्छा।
यस सर।
तो आपने classes first time fast track ही किया सीधे?
नहीं सर, उससे पहले मैंने आर्टिकलशिप के दौरान की थी क्लास, लेकिन वो काफी मतलब उ- मैं भूल चुकी थी उसको क्योंकि काफी टाइम हो गया था, मतलब काफी गैप आ गया था, तो फिर किया ना किया एक बराबर ही हो गया था।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ हाँ। अच्छा वो याद ही नहीं था आपको। तो हमने मतलब it is as good as first class मतलब फास्ट ट्रैक आपने फर्स्ट टाइम में किया।
हाँ हाँ, yes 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 sir.
तो फास्ट ट्रैक में आपके कंसेप्ट क्लियर हुए थे पूरे?
Yes sir.
समझ में आया था सारा कुछ?
हाँ सर बिल्कुल।
हाँ नहीं मतलब क्या होता है कई बच्चों को ना डाउट रहता है कि फास्ट ट्रैक में कंसेप्ट्स कवर नहीं होंगे, बट जैसे अपन ने पूरे फास्ट ट्रैक में कंसेप्ट्स भी कवर किए थे, साथ में क्वेश्चंस भी कवर किए थे सारे क्लास के क्लास के अंदर ही, है ना?
फॉर श्योर। यस सर, हाँ सर वो एक प्लस पॉइंट था क्लास का।
तो प्लस पॉइंट था, राइट। और मुझे बताओ आशी एक बात कि जैसे पेपर थोड़ा डीटी का इतना ईजी तो नहीं था, पेपर डिफिकल्ट था, मतलब बच्चों के लिए सबके लिए डिफिकल्ट था। आपको पेपर डिफिकल्ट लगा ईजी लगा? और ऐसा क्या हुआ कि आपने 72 मार्क्स स्कोर कर लिया, मतलब what was different for you? आपको पेपर डिफिकल्ट लगा था क्या?
सर मैंने सबसे पहले तो डीटी में काफी ज्यादा टाइम इन्वेस्ट किया था अपनी मतलब अ, हाँ जितने भी सब्जेक्ट थे मेरे, मैंने सबसे ज्यादा टाइम डीटी में ही लगाया था क्योंकि अ, एक तो डीटी में मुझे इंटरेस्ट भी है, एंड सेकेंडली मतलब अ, क्योंकि मेरा सेकेंड अटेम्प्ट था तो आई न्यू द लेवल की लेवल थोड़ा टफ ही आता है डीटी का, तो मैंने उसी हिसाब से टाइम भी दिया था डीटी को।
अच्छा, पढ़ने में, हाँ। हम्म। हम्म। इंटरेस्ट भी, हाँ। हम्म। हाँ। हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
एंड सर फिर अ, वही था कि पढ़ने में इतना मजा आ रहा था आपके साथ, तो डीटी की रिवीजन काफी ज्यादा हो गई थी क्योंकि आपके जो रिवीजन Lectures यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, आप उनको बार बार देख के कर सकते हो, मतलब मल्टीपल टाइम्स रिवाइज कर सकते हो।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
तो उसके बाद तो ना कंसेप्ट लाइक आपके दिमाग में बैठ जाते हैं,
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। नहीं बढ़िया है।
तो ज्यादा जरूरत नहीं पड़ी फिर, मतलब अ, मतलब मुझे ज्यादा टफ नहीं लगा, टू बी ऑनेस्ट।
अच्छा, पेपर टफ नहीं लगा आपको?
मतलब ज्यादा टफ नहीं लगा, मतलब क्वेश्चंस काफी आई थिंक स्मार्टली बनाए गए थे।
हम्म।
अ, मतलब I appreciate the examiner, but मतलब टफनेस के लेवल पे मतलब मुझे लगता है कि अगर किसी कंसेप्ट क्लियर हो तो that person can surely crack that paper.
hmm. अच्छा। क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आशी, तो मुझे ना बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और आज सुबह सुबह आपका जब मैसेज आया कि सर मुझे डीटी में 72 मार्क्स आए, तो मैं ना बहुत खुश हो गया था। मैंने पहले मतलब देखा यार कि अपनी क्लास के स्टूडेंट ने 72 मार्क्स लाए, तो यार वो अलग ही लेवल की खुशी थी। क्योंकि बच्चे जनरली ऐसा बोलते हैं कि फास्ट ट्रैक में कवर नहीं होता और फास्ट ट्रैक बच्चे पढ़ के बच्चे स्कोर नहीं कर सकते, बट आपका देख के मुझे बहुत ही बहुत ही अच्छा लगा। So thank you so much Aashi. और कोई पॉइंट आप ऐड करना चाहोगे बच्चों के लिए कि प्रिपरेशन के टाइम क्या करना चाहिए? जैसे आपने अच्छा कितने रिवीजन किए थे आपने, ये बता सकते हो आप?
सर मुझे याद तो नहीं है, लेकिन तीन से चार रिवीजन तो करे होंगे।
4 रिवीजन किए थे। मैं स्टूडेंट्स को हमेशा बोलता हूँ कि 3 रिवीजन मिनिमम करने ही चाहिए, 4 करोगे तो बहुत ही अच्छा है।
यस।
तो मैं 3-4 तो करने ही चाहिए। और ये एग्जाम वालों को छोड़ के बोल रहे हैं ना आप? एग्जाम।
हाँ नहीं सर, हाँ सर एग्जाम को छोड़ के बोल रही हूँ।
हम्म।
एंड सर क्योंकि मेरा सेकंड अटेम्प्ट था और मेरा इलेक्टिव एग्जाम था, तो मेरे को डीटी में तीन दिन मिले थे मतलब अ, पढ़ाई करने के लिए।
हम्म। अच्छा। हम्म, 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 हम्म।
तो that was also plus point कि मतलब मेरे पास थोड़ा ज्यादा टाइम था प्रिपरेशन के लिए डीटी का।
हम्म। इस बार बहुत सारे बच्चों का एग्जाम्पशन था ऑलरेडी सिक्स डी में, जो बच्चों ने दिया था।
हाँ हाँ हाँ।
और इस बार भी अब जैसे अब बच्चे जो क्लियर नहीं कर पाएंगे उनको एग्जाम्पशन होंगे ही सिक्स डी में, तो वो काफ़ी हेल्प करता है। ठीक है, तो आपने रिवीजन वीडियो सारे देखे थे मेरे क्लास के बाद?
हाँ सर।
हाँ, तो वो अपने क्लास के रिवीजन
वो तो क्लास के मैंने सर अ, मैं साथ साथ भी देखे थे एक्चुअली। जैसे आपका एक चैप्टर कंप्लीट हुआ क्लास में, तो उसी का मैंने साथ में जाके रिवीजन लेक्चर लगा लिया था, ताकि वो चैप्टर मेरा एक तरह से डन ही हो जाए कि क्लास भी हो गई और रिवीजन भी हो गई।
हाँ। अच्छा। ये बहुत अच्छा तरीका है।
तो मैंने हर रिवीजन, हाँ सर मैंने हर रिवीजन लेक्चर को साइड बाय साइड लगाया, क्योंकि जब आप साइड बाय साइड लगाते हो तो वो हैवी भी नहीं पड़ता, मतलब क्योंकि क्लास फ्रेश, आपकी मेमोरी फ्रेश होता है वो।
हम्म। हाँ। सही बात है। हम्म, हम्म, हम्म। बहुत अच्छा आइडिया है, तो बहुत अच्छा चीज़ है।
तो
ऐसा अभी भी नवंबर में मैं फास्ट ट्रैक बैच लेने वाला हूँ ना लाइव, अभी स्टार्ट होने वाली है 17 से, तो मेरे अभी तो रिवीजन Lectures मई के पूरे अवेलेबल हैं, नवंबर में बहुत कम अमेंडमेंट्स हैं। तो बहुत सारे बच्चे ये भी कर सकते हैं कि कोई भी क्लास करें, मेरी करे किसी और कर रहे हैं, तो साथ में वो चैप्टर के रिवीजन वीडियोस देख के ख़त्म कर सकते हैं।
हाँ सर करना चाहिए, क्योंकि इससे ना कॉन्फिडेंस आता है कि आपका डीटी कंप्लीट हो रहा है, मतलब अ, वरना जो सिर्फ क्लास लगाते हैं ना, वो एंड में जाके उनको डीटी इतना बल्कि लगता है, अ, क्योंकि उन्होंने साथ साथ रिवाइज नहीं किया होता, फिर कोई अगर लिंकिंग होती तो वो उनको लिंकिंग भी कनेक्ट नहीं हो पाता है।
हम्म, हम्म। हाँ। हम्म। करेक्ट। और क्लास में अपन काफ़ी लिंक करते हैं, इधर से उधर लिंक करते रहते हैं, राइट?
हाँ सर, हाँ सर, अ, वो अगर आपको लिंकिंग का ना, मतलब अगर आपको ना डीटी में मजा चाहिए कि अ, पढ़ने में मजा आ रहा है, तो अगर आप रिवाइज करोगे ना, तो जब आप कुछ बोलो कि ये हमने उस सेक्शन में पढ़ा था, तो आपको अपने आप याद आ जाएगा क्योंकि आपने रिवाइज किया हुआ है।
हाँ। हम्म। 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 हाँ, करेक्ट।
वरना आप सेक्शन नंबर बोलोगे और स्टूडेंट को याद ही नहीं होगा कि सेक्शन कब पढ़ा था हमने।
<laughs> करेक्ट, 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 करेक्ट।
<laughs> तो फिर तब डीटी में मजा नहीं आता।
मज़ा नहीं आता। तो जब भी बच्चे क्लास कर रहे हैं अभी, साथ में उन क्लास के साथ साथ रिवीजन वीडियोस देखने चाहिए चैप्टर के साथ साथ, और क्वेश्चन भी सभी खत्म, आप क्वेश्चन भी सभी तभी करते होंगे ना
हाँ सर, जैसे ही चैप्टर खत्म हो जाए। हाँ हाँ सर, साथ में रिवीजन लेक्चर के बाद ही।
साथ में? हाँ, बढ़िया। तो ये तो बेस्ट, मतलब बेस्ट टेक्निक हम लोग बोलते हैं स्टूडेंट्स को, पर स्टूडेंट्स ना कभी-कभी सुनते नहीं है बात।
तो
तो आपने ना जो जो हम, हमने बोला है सब कुछ अप्लाई कर लिया, जो एकदम आइडियली होना चाहिए, तो आपने सब कुछ वो किया, इसलिए मतलब इतना अच्छा स्कोर आ पाया आपका। तो Aashi, thank you so much, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, एंड I think मैंने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए ऑलमोस्ट। आशी, आप कोई पॉइंट और ऐड करना चाहोगे इसमें कि बच्चों को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए? आपको जैसे अभी बोलने का होगा, जैसे आप सीए बने हो आज, तो आप बोल सकते हो, सीए की अथॉरिटी है आपके पास कि आप सीए हो तो आपके बच्चे बात सुनेंगे भी।
नहीं सर, नहीं। <laughs> अ, सर
<laughs>
सर मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि आप किसी को कुछ भी बोलो वो फॉलो नहीं करेंगे, लेकिन जब एक बच्चे को होता है ना कि वो अटेम्प्ट दे देकर थक गया है या उसको पता है कि लास्ट स्टेप है, अब तो मतलब इसको पार करना ही है, तब वो अपना मोटिवेट हो जाते हैं and they know the best way in which they can complete their CA.
हम्म। अच्छा। हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हाँ।
तो अ, मतलब कोई एक्सटर्नल मोटिवेशन काम नहीं आती है। मतलब अ, ये चीज मैंने खुद एक्सपीरियंस करी क्योंकि आर्टिकलशिप के टाइम पे अ, मैंने कभी सीरियसली पढ़ाई नहीं करी, लेकिन जब ग्रुप वन निकल गया तो मेरे को ऐसा लगा कि बस ये तो लास्ट स्टेप का भी आधा स्टेप बचा है, तो अब तो मतलब पेशेंस इतना खत्म हो गया कि अब तो बस निकालना ही है।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो उस टाइम पे ना I was like कि जो भी करना पड़े मैं करूँगी।
अच्छा।
तो फिर यही मैंने खुद डेवलप किया कि मेरी किस चीज से अंडरस्टैंडिंग ज्यादा बेटर डेवलप हो रही है।
हम्म।
तो ये अ, अगर मतलब अ, मैं यही कहूँगी अपने फेलो स्टूडेंट्स को, मतलब फेलो तो नहीं रहे अ, कि अगर आप सीरियसली सीए क्रैक करना चाहते हो तो आपको पता है व्हाट्स बेस्ट फॉर यू, क्योंकि अ, ये एक ना काफी ज्यादा अ, वैसी चीज होती है कि ये सब पे अप्लाई नहीं होती है, मतलब एक तरीका सब पे अप्लाई नहीं होगा।
<laughs> हम्म। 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 हाँ।
अ, ये सबका अपना अपना डिफरेंट तरीका होता है पढ़ने का। अगर आप सीरियसली मोटिवेटेड हो तो आप अपना बेस्ट तरीका निकाल ही लोगे।
करेक्ट।
बस आपको कंसिस्टेंट रहना चाहिए पढ़ाई में, मतलब कंसिस्टेंसी के बिना तो कोई भी तरीका काम नहीं करेगा।
करेक्ट। सही बात है। सही बात है। आशी यार बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत ही बढ़िया लगा। और बहुत सही बोला आपने कि जैसे, अ, बहुत सारे बच्चे जैसे अभी बताएँगे हम लोग कि कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है।
Sir me too.
अब हर बच्चा अलग-अलग है, तो उसको वो चीज़ को उसके लिए कैसे अप्लाई होती है वैसे अप्लाई करके पढ़ना चाहिए, एंड वैसे अप्लाई करके खुद पे जो उसकी करंट सिचुएशन है उस पे उसको अप्लाई करके अपने हिसाब से मेहनत करनी चाहिए। जैसे कुछ बच्चे हमारे बताने के बाद आठ घंटे में पढ़ सकते हैं, कुछ बच्चों को बारह घंटे लगते हैं।
हाँ sir.
तो अब तुमको देखना पड़ेगा तुम किस कैटेगरी में हो, तुम कितने बार रिविजन करना पड़ेगा, कितने बार क्या करना पड़ेगा। तो यार ये बहुत अच्छा लगा बात करके Aashi, thank you so much for coming and guiding our students.
Thank you so much sir.
मुझे पक्का भरोसा है कि आपकी इस बातों से बहुत सारे बच्चों को बेनिफिट होगा, हेल्प होगी। And Aashi once again congratulations, बहुत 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 बधाई हो आपको, आपकी पूरी फैमिली को, और आप सीए बन गए हो अब। अब जल्दी से बढ़िया से कोई आप जो भी करना चाहते हो, जॉब प्रैक्टिस जो भी करना चाहते हो जल्दी से करो और अच्छे से सब प्लान करके, आपको कभी भी ज़रूरत होगी हमारी, जैसे मेरी ज़रूरत होगी तो मैं रहूँ, रहूँगा ही। जैसे आपको अब जैसे बहुत सारे बच्चे ना डायरेक्ट टैक्स डोमेन में आगे प्रैक्ट-, मतलब जॉब करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो बच्चे इंटरव्यू के टाइम भी मेरे, मुझसे या मेरे Notes या उससे पढ़ते हैं। लास्ट टाइम भी एक स्टूडेंट ने पढ़ा था, मुझे एक स्टूडेंट का याद है, ट्रांसफर प्राइसिंग में इंटरव्यू था उनका, तो अपने लेक्चर से पढ़ के गई थी वो, एंड वहीं पे उन्होंने एग्जाम्पल वाले अपने जो एग्जाम्पल बताते हैं ना क्लास में, वही एग्जाम्पल एक्सप्लेन किए थे, तो उनको, अ, वीडियो में उनका सिलेक्शन हो गया था एक स्टूडेंट का। तो आपको जो भी हेल्प लगेगी आगे प्लीज़ कॉन्टैक्ट अस और stay in touch. And thank you so much Aashi, thank you again.
Thank you so much sir, thank you so much.
Okay students, तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और अपने सारे दोस्तों शेयर कीजिए। और कोई भी अगर कुछ डाउट होगा आपको तो आप कमेंट सेक्शन में यहाँ पे लिख सकते हैं। एंड आशी का मैं LinkedIn प्रोफाइल मैं डाल दूंगा आशी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, किसी बच्चे को LinkedIn में कनेक्ट करना होगा आपसे तो कर सकते हैं कुछ पूछने के लिए।
Okay.
वैसे परेशान मत करना, नॉर्मल मैसेज करना, ज़्यादा बड़े बड़े मैसेज मत करना, क्योंकि अभी वो LinkedIn पे उनको जॉब ऑफर्स भी बहुत रहेंगे, तो ठीक है। चलो Aashi, thank you so much, thank you, bye bye, see you.
Okay sir, thank you so much. Bye sir, bye.